Hey foodies, welcome back to my channel महकता_ज़ायका। कैसे हैं आप सब? होप सो आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आपके बीच में बहुत ही क्विक चौमासा स्पेशल रेसिपी लेकर आई हूँ। इसकी स्पेशल क्वालिटी ये है कि इसे आप सब्जी की तरह भी सर्व कर सकते हैं और स्टार्टर की तरह भी। बनाना के हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में तो आपको पता ही होगा, ये हमारे इम्यून सिस्टम को बहुत ही हेल्दी बनाता है, एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है, वजन घटाने में हेल्पफुल होता है, कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम में भी ये हमको राहत देता है, भूख को शांत करने में राहत देता है और हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को ये ठीक करता है। तो आइए शुरू करते हैं हम ये रेसिपी बनाना। उससे पहले दोस्तों, अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर से दबा दें ताकि न्यू रेसिपी अपलोड की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। सबसे पहले हम rawbanana को पील ऑफ कर देंगे। इसकी स्किन थोड़ी सी थिक रहती है, इसे अच्छे से पील ऑफ कर देंगे। कटने के बाद में बनाना थोड़ा ब्लैक हो जाता है तो उसे हम एक प्लेट में पानी ले लेंगे, उसमें थोड़ा सा सॉल्ट और नींबू की कुछ बूंदें ऐड कर देंगे और उसमें बनाना छील के ऐड कर देंगे। ये हमने फोर rawbanana लिए हैं, आप अपने हिसाब से क्वांटिटी एडजस्ट कर सकते हैं। अब इसे हमें ये यहाँ मैंने सॉल्ट ऐड कर लिया है, बिल्कुल थिन स्लाइसेस करनी है इसका। आप चाहें उस शेप में कट कर सकते हैं। अगर स्टार्टर के रूप में आप बना रहे हैं तो उसके और भी लंबे लंबे स्लाइसेस के रूप में इसे कट कर सकते हैं। यहाँ मैंने राउंड स्लाइसेस करे हैं। आज मैं सब्जी बना रही हूँ तो छोटे स्लाइस करे हैं। अगर आप स्टार्टर के रूप में दे रहे हैं तो आप एकदम लंबे लंबे स्लाइस करके दीजिएगा तो बहुत ही अच्छे लगेंगे। इसे नींबू और नमक वाले पानी में डाल दिया है। अब यहाँ एक पैन में हम ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा। फिर उसमें राई डालेंगे, हींग डाला है, जीरा डाला है और कड़ी पत्ता ऐड किया है। कड़ी पत्ता का बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। ग्रीन चिली ऐड किया है और ये बनाना डाल दिया है। यहाँ मैंने साबुत धनिया भी डाला था इसमें थोड़ा सा, उसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा आएगा तो वो भी ऐड कीजिएगा।
इसे अब अच्छे से टॉस कर देंगे। इसमें आप मस्टर्ड ऑयल का यूज़ करेंगे तो उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। कुछ देर के लिए इसे दोनों तरफ से फ्राई करना है। मसाले हम बाद में ऐड करेंगे, नहीं तो जो सब्जी में हम मसाले डालेंगे तो वो जल जाएंगे। अब इसमें सॉल्ट ऐड किया है, टर्मरिक पाउडर ऐड किया है। ये दोनों मिक्स करके कुछ देर के लिए हम इसे पकने के लिए ढककर ढक्कन ढककर रख देंगे। इसमें ऑयल की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रखिएगा, नहीं तो फिर जो कच्चा केला है वो गरम गरम खाएंगे तो सॉफ्ट लगेगा, ठंडा होने के बाद में वो गले में अटक सकता है। तो ऑयल की क्वांटिटी आप पूरी लीजिएगा। अब इसे कुछ देर के लिए ढककर पकने दिया है हमने। ये बनाना सॉफ्ट हो गया है। अब यहाँ इसमें ऐड करेंगे हम रेड चिल्ली पाउडर। यहाँ मैंने Kashmiri red chilli powder add किया है। ये थोड़ा सा तीखा कम होता है और जो लोग तीखा खाते हैं तो इसमें जो रेड चिल्ली पाउडर स्पाइसी वाला है वो ऐड कर सकते हैं। अगर आप सब्ज़ी बना रहे हैं तो उसमें थोड़ा सा तीखा ही अच्छा लगेगा, और अगर आप स्टार्टर के लिए बना रहे हैं तो उसमें मैंने Kashmiri red chilli powder add किया है, उससे आपका काम हो जाएगा। आप चाहो तो इसमें ब्लैक पेपर पाउडर और सॉल्ट ऐड कर सकते हो, चाट मसाला ऐड कर सकते हो, जैसा फ्लेवर आपको पसंद है वैसा ऐड कर सकते हो। और अगर हम सब्ज़ी इसे बना रहे हैं तो सब्ज़ी थोड़ा सा स्पाइसी ही अच्छा लगेगा, तो उसमें आप रेड चिल्ली पाउडर की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा ऐड कर दें। बहुत ही जल्दी क्विक ये सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाती है। जब भी आपका मन करे तो आप ये बनाकर खा सकते हैं। आप इसे फ्रेंच फ्राइज़ की तरह भी लॉन्ग पीसेस में कट करके फिर इसके फ्राइज़ भी बना सकते हैं, वो भी बहुत ही टेस्टी लगते हैं। ये लीजिए, हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है। तो कैसी लगी आपको मेरी आज की रेसिपी? अगर अच्छी लगी है तो जल्दी जल्दी से सबके साथ शेयर कर दीजिए और एक लाइक का बटन ज़रूर से दबा दीजिए। Thank you. मिलते हैं नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Bye bye.